Now chapter five again five point five logarithmic derivative of function given in roots product और डिवाइड। इसमें क्या होगा कि प्रोडक्ट में दिया होगा या फिर डिवाइड में दिया होगा, मतलब कॉम्प्लेक्स रूट होगा। कॉम्प्लेक्स रूट का मतलब काफ़ी सारे फंक्शन हो सकते हैं मल्टीप्लाई में, डिवाइड में, कॉम्प्लेक्स रूट में गिवन होगा, ठीक है। रूट में बहुत सारे नंबर्स होंगे या पावर में होंगे या फ्रैक्शन के पावर में होंगे, तो जो मुश्किल से मुश्किल फ्रैक्शन होगा वो भी ईजिली जो है वो लॉग से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे क्वेश्चन है, find d y by d x under root x minus one, x minus two, x minus three, x minus four, x minus five. ये क्वेश्चन फाइव पॉइंट फाइव का क्वेश्चन नंबर सेकंड है। तो पूरे पे रूट है, तो रूट का मतलब होता है हाफ, तो हमने उस रूट को हटा के क्या लग दिया, हाफ, ठीक है। पूरे पे रूट है ना, रूट का मतलब क्या होता है, हाफ, तो पूरे पे रूट, पूरे पे पावर क्या आ गई, half. Take log both side, दोनों साइड लॉग लिया, लॉग वाई। अब जो अभी इससे पहले दो वीडियोस है सब में हमने यही बताया कि पावर हमेशा आगे आ जाती है, तो हाफ पावर में है तो हाफ आगे। अब देखो ध्यान से, यहाँ से समझना है सारा। एक्स माइनस वन और एक्स माइनस टू मल्टीप्लाई में है, ठीक है, तो ये दोनों प्लस में लिखे जाएंगे, log x minus one plus log x minus two. जो मल्टीप्लाई में है ना उसको प्लस में लिखना है, और जो अपॉन में है उसको माइनस में। जो मल्टीप्लाई में होंगे उसको प्लस में लिखना है और जो अपॉन में होंगे वो माइनस में। ये रूल है ना लॉग का, ये रूल है, लॉग एक्स वाई हो तो क्या लिखते हैं, log x plus log y. तीन रूल लिखवाए थे, पहला रूल ये था log x into y, log x plus log y. Multiply में हो तो प्लस में लिखते हैं और डिवाइड में हो, अपॉन में हो तो माइनस में लिखते हैं, लॉग लगा के आगे लॉग लगाना है फंक्शन में, ठीक है। और तीसरा रूल क्या था, लॉग एक्स की पावर एन, पावर हमेशा आगे आ जाती है, थर्ड रूल जो कि हम ज़्यादातर सभी क्वेश्चन में यूज़ कर रहे हैं, पावर हमेशा आगे आ जाती है, वो थर्ड रूल है। मल्टीप्लाई में है तो प्लस में लिखेंगे, अपॉन में है तो माइनस में लिखेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना रूट वाले में, ठीक है। तो देखो दोनों माइन मल्टीप्लाई में है ऊपर x minus one x minus two, तो दोनों प्लस में लिख दिए। X minus three, x minus four और एक्स माइनस फाइव, ये अपॉन में है तो माइनस में लिख दिया log x minus three, log x minus four और लॉग एक्स माइनस फाइव। इनके आगे माइनस लगा देंगे क्योंकि ये ऊपर है, अपॉन में है, ठीक है। और पावर हमारा क्या है, हाफ, हाफ आगे आ गया ये रहा, तो पावर हमेशा आगे आएगी और दोनों मल्टीप्लाई में तो प्लस में, अपॉन में है तो माइनस में, तीनों, और लॉग लग जाएगा सबके आगे, log x minus one plus log x minus two minus log x minus three log x minus four log x minus. अब लॉग वाई का डेरिवेटिव क्या होगा, वन अपॉन वाई, साथ में d y by d x, क्योंकि है वाई में, कर हम एक्स में रहे, half log x minus one का one upon x minus one, log x minus two का one upon x minus two, log x minus three का one upon x minus three, log x minus four का one upon x minus four, log x minus five का one upon x minus five. Log का डेरिवेटिव होता क्या है, जो भी होता है अपॉन में आ जाता है ना, सीधा सीधा। लॉग का मतलब लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स होता है ना, तो जो भी फंक्शन होता है सीधा अपॉन में आ जाता है। तो लॉग एक्स माइनस वन का derivative one upon x minus one, x minus two का one upon x minus two, x minus three का one upon x minus three, जो भी है अपॉन में आ जाएगा, ठीक है। और वाई को इधर क्रॉस में भेज दिया, ये रहा वाई, वाई की जगह ये वैल्यू फंक्शन जो है वो पुट कर दी, तो ये आंसर है इसका। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव एक्सरसाइज का, एक्स प्लस थ्री की power to, x plus four की power three, x plus five की पावर फोर, मल्टीप्लाई में बीच में कुछ भी नहीं है तो क्या है साइन है मल्टीप्लाई का, ठीक है, मल्टीप्लाई का साइन है। तो इसको कैसे करेंगे, टेक लॉग बोथ साइड, दोनों साइड लॉग लिया, लॉग वाई, पावर में यहाँ पे टू है तो टू आगे, log x plus three, log base में लगता है, लग गया, तीनों मल्टीप्लाई में तो प्लस लगेगा, ये प्लस आ गया, ये पावर में है थ्री, थ्री हमें पावर में है ना, ये रहा थ्री, तो थ्री आगे, पावर आगे, log plus log x plus four, plus क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि मल्टीप्लाई में है, समझ में आ रहा है, मल्टीप्लाई में है तो प्लस और अपॉन में है तो माइनस। अब देखो एक्स प्लस फाइव की पावर फोर है, पावर कितना है यहाँ पे फोर, फोर आगे और plus log x plus five, तो देखो टू डेरिवेटिव लो, लॉग वाई का one upon y, d y by d x, log x plus three का क्या आएगा one upon x plus three, log x plus four का one upon x plus four, log x plus five का one upon x plus five. तो आंसर ये आ रहा है two upon x plus three, three upon x plus four, four upon x plus five, और वाई इधर क्रॉस में गया, वाई की वैल्यू ये पुट कर देंगे, ठीक है, वाई क्या पुट कर देंगे, ये जो वाई है, वाई की वैल्यू ये है ना, यहाँ पुट कर देंगे, आ जाएगा आंसर। देखो वाई पुट कर दिया। Now cos x first question exercise का, cos two x cos three x, तीनों मल्टीप्लाई में है। अब कहोगे प्रोडक्ट रूल लगा सकते हैं इसमें, लग सकता है, प्रोडक्ट रूल से भी हो जाएगा, बट अगर लॉग से करना है तो take log both side log y cos log cos x plus, क्योंकि तीनों मल्टी में है प्लस में लिख देंगे। Log cos two x log cos three x, तो लॉग कॉस एक्स का क्या होगा, वन अपॉन कॉस एक्स, और फिर कॉस एक्स का भी करेंगे minus sine x, cos two x का one upon cos two x, फिर कॉस टू एक्स का साइन टू एक्स और टू एक्स का टू, टू एक्स का टू, ठीक है, टू एक्स का क्या होगा, ये रहा टू एक्स का टू है ना, साइन टू एक्स अपॉन, फिर cos three log cos three x का one upon cos three x, cos three x का three sine three x minus minus sine upon cos ten x minus sine two x upon cos two x tan two x और sine three x upon cos three x tan three x minus common, तो ये आ गया। और ये वाई क्रॉस में आके इधर वाई की वैल्यू ये cos x cos two x cos three x ये पुट कर दिया, ये आंसर है इसका। तो मतलब जो मल्टीप्लाई में प्लस करके लिख सकते हैं उसको, ठीक है, प्लस करके लिखना है। जैसे एक और क्वेश्चन देखो, अब रूट है इस पर, पूरे पे रूट है, अंदर एक्स माइनस थ्री है, एक्स स्क्वायर प्लस फोर है, three x square four x plus five है, ठीक है। तो पूरे पे रूट है तो उसका मतलब रूट को हटाएँगे तो क्या लगाना है, हाफ, रूट का मतलब हाफ। तो टेक लॉग बोथ साइड, दोनों साइड लॉग लिया, लॉग वाई, पावर आगे आ जाती है ना इसमें, पावर क्या है देखो यहाँ पे हाफ है पावर, हाफ आगे, ये दोनों मल्टीप्लाई में है तो प्लस में लिखे जाएँगे, log x minus three plus log x square plus four, और ये अपॉन में तो माइनस में, अपॉन वाले को माइनस में लिखना है, minus log three x square four x plus five ये लिख दिया। लॉग एक्स माइनस थ्री का डेरिवेटिव, लॉग वाई का one upon y d y by d x, ये आ गया इधर, लॉग एक्स माइनस थ्री का one upon x minus three, log x square plus four का one upon x square plus four, x square का भी करोगे ना जो जुड़ा हुआ पार्ट है, तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, फोर का जीरो, तो टू एक्स आ गया। ऐसे three x square four x plus five upon में आ गया, लॉग के लॉग है ना आगे अपॉन में, फिर इसका भी करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर का सिक्स एक्स और फोर एक्स का फोर, फाइव का ज़ीरो, तो आंसर ये आ रहा है one upon x minus three, two x upon x six x plus four upon, और वाई इधर क्रॉस में वाई की वैल्यू जो है ये पुट कर दिया अपने, वाई यही है, ये यहाँ पे वाई की जगह पुट कर दिया ये पूरा, तो ये आंसर आ रहा है इसका, ठीक है। तो रूट का मतलब पूरे पे रूट है तो हाफ, हाफ आगे जो मल्टीप्लाई में उसको प्लस में लिख दो, लॉग आगे लगा के लॉग एक्स, देखो ये दोनों मल्टीप्लाई में है, ये दोनों मल्टीप्लाई में तो ये लिख दिया, और ये अपॉन में है तो माइनस में लिख दिया, ठीक है। और फिर लॉग के साथ जो भी होता है अपॉन में। एक और क्वेश्चन देखो, एक्स माइनस थ्री की पावर फाइव बाई टू है, x square plus two seven by two है, फोर एक्स माइनस थ्री की पावर थ्री बाई टू है, three x square five x plus seven की पावर टू बाई फाइव है। ये कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स का मतलब थोड़ा फ्रैक्शन में पावर है, इसमें डिवाइड रूल तो लग नहीं सकता क्योंकि बहुत दोनों मल्टीप्लाई में हो रहा है, फिर अपॉन में हो रहा है, फ्रैक्शन में है, कॉम्प्लेक्स इसे बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स डिवीज़न है ये, ठीक है। तो इसमें लॉग ले लेंगे, लॉग से कितना भी मुश्किल डेरिवेटिव ईजी हो जाता है। Take log both side log y. अब देखो फाइव बाई टू है, ये पावर फाइव बाई टू है, फाइव बाई टू आगे आगे आ गया, log x minus three multiply में है तो प्लस में लिखेंगे, प्लस का साइन देंगे यहाँ पे बीच में, प्लस का साइन आ गया ये क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, सेवन बाई टू पावर में आगे आ गया सेवन बाई टू, ठीक है, सेवन बाई टू आगे, log x square plus two और ये अपॉन में है तो माइनस में माइनस थ्री बाई टू है ना पावर, थ्री बाई टू आगे, log four x minus three, two by five है पावर, टू बाई फाइव आगे, अब माइनस लगाना है क्योंकि अपॉन में log three x square five x plus seven. तो देखो इसका डेरिवेटिव क्या होगा, फाइव बाई टू का तो होगा नहीं, नंबर का होता नहीं है, लॉग एक्स माइनस थ्री का one upon x minus three, log x square plus two का one upon x square plus two, और साथ में क्या आएगा एक्स स्क्वायर का टू एक्स, ये यहाँ पे टू एक्स आ गया, ठीक है, टू एक्स आ गया ना। अब थ्री बाई टू है, थ्री बाई टू और log four x minus three है, तो three by two log four x minus three का one upon four x minus three और फोर एक्स का करेंगे तो फोर आ गया, ऐसे टू बाई फाइव आ गए, three x square five x plus seven नीचे, ठीक है, ये नीचे है, और थ्री एक्स स्क्वायर का क्या क्या आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर का सिक्स एक्स और फाइव एक्स का फाइव, फाइव एक्स का फाइव और सेवन का ज़ीरो हो जाएगा, और वाई इधर क्रॉस में गया तो देखो फाइव ये टू से टू एक्स कट गया तो सेवन एक्स बच रहा है, टू से फोर एक्स, फोर को काटा थ्री टू जस्ट सिक्स बच रहा है, ये आंसर है। वाई की वैल्यू ये पुट कर देना है यहाँ पे ये सारा, तो इसके आंसर लंबे आएंगे। और जो कॉम्प्लेक्स रूट हो, ठीक है, रूट वाले हो या बहुत पावर फ्रैक्शन में हो तो लॉग ले लो दोनों साइड, और जो मल्टीप्लाई में उसको प्लस में लिख दो, जो अपॉन में है माइनस में लिख दो, ठीक है, लॉग में। अब देखो इसके बाद इक्वल टू वाले आते हैं, इसमें क्या करते हैं, यू और वी नहीं मानना है इसको आपने। बीच में क्या है यहाँ पे, बीच में, यहाँ पे बीच में इक्वल टू का साइन है, ठीक है, बीच में क्या है यहाँ पे इक्वल टू का साइन, तो इसको यू और वी मत मानना, जब प्लस या माइनस होता है तो यू और वी मान के करते हैं। इसमें डायरेक्ट लॉग ले लो बोथ साइड, जो इक्वल टू वाले फंक्शन है ना, जब बीच में इक्वल टू का साइन दिया होगा वहाँ पे यू और वी नहीं मानना, डायरेक्ट लॉग लिया तो देखो पावर एक्स है तो एक्स आगे लॉग वाई, यहाँ पे वाई पावर में तो y log x, multiply rule लगाया, फर्स्ट फंक्शन एक्स है लॉग वाई, सेकंड फंक्शन यहाँ वाई फर्स्ट फंक्शन, दोनों साइड प्रोडक्ट रूल लगा दो, एक्स को छोड़ा लॉग वाई का one by y d y by d x, log y को छोड़ा एक्स का क्या होगा वन, वाई को छोड़ा लॉग एक्स का वन बाई एक्स, लॉग एक्स को छोड़ा वाई का d y by d x. तो d y by d x वाली जो टर्म है ना उसको एक साइड रखना है। एक तो ये है d y by d x, x upon y d y by d x, और एक ये है, तो इसको इस तरफ लेकर आओगे तो इस तरफ आगे माइनस हो गया, इस लॉग वाई को उधर लेकर आओगे माइनस हो गया। तो देखो दोनों में d y by d x common है, टेक कॉमन, एलसीएम लिया x minus y log x upon y, और यहाँ पे एक्स एलसीएम लिया y minus x log y upon x, y इधर गया और ये इसके अपॉन में, तो आंसर ये आ रहा है d y by d x ये आ रहा है आंसर, ठीक है। तो यही करना है, जब इक्वल टू का साइन हो बीच में तो डायरेक्ट लॉग लेना है, डायरेक्ट लॉग लेना है, यू और वी मत मानना। प्लस माइनस हो तो एक को यू मान लो, एक को वी मान लो, फिर जैसे मैंने पिछले वीडियो में समझाया था वैसे कर लेना। बीच में यहाँ पे देखो, यहाँ भी इक्वल टू का साइन है, तो टेक लॉग बोथ साइड, दोनों मल्टीप्लाई में है, एक्स वाई मल्टीप्लाई में है, तो log x plus log y लिख सकते हैं, उससे भी हो जाएगा, ये प्रोडक्ट रूल से भी हो जाएगा। तो इस log x plus log y और एक्स माइनस वाई जो है यहाँ पावर में है, तो एक्स माइनस वाई आगे log e, log e, log e की वैल्यू होती है वन, तो ये वन हो जाएगा, लॉग ई वन हो गया, लॉग एक्स का one by x, log y का one upon y d y by d x, और एक्स का वन, वाई का d y by d x, d y by d x की टर्म एक तरफ, माइनस इस तरफ जाके प्लस वन बाई एक्स इस तरफ, दोनों में d y by d x common है, x minus one upon x, यहाँ वाई आ गया तो वाई, वाई इस तरफ गया तो d y by d x ये आ रहा है आंसर हमारा। तो इसमें यही करना है, जो भी तुम्हें प्रोडक्ट में दिया होगा, मल्टीप्लाई में दिया होगा, उसको प्लस में लिखना है, आगे लॉग लगा के, और जो अपॉन में होगा उसको माइनस में, ठीक है। और जहाँ पे इक्वल टू का साइन होगा वहाँ पे यू और वी नहीं मानना है, डायरेक्ट लॉग लगाना और प्रोडक्ट रूल लगा के d y by d x की टर्म एक तरफ रखना और जिसके साथ d y by d x नहीं है उसको एक तरफ, ठीक है। तो इसमें इतना ही है। I will send some question, uh, based on this topic, ठीक है। रूट वाले और फ्रैक्शन वाले मैं भेजता हूँ, try to solve these question, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही है, थैंक यू वेरी मच।